करण किस लिए है सिर्फ? टाइम गॉड ना बनाने के लिए? वाह Shilpa जी, आपका जो ये दोहरा चेहरा है ना, ये कितनी बार दिखाओगी आप? क्या कर क्या रही थी? दिग्विजय कह रहा है यार घटिया औरत है यार, ये क्या कर क्या रही है, इनको कुछ समझ ही नहीं आ रहा है, कंटिन्यू रोके जा रहे हैं, नहीं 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 रुक जाओ Shilpa जी, मत डिसीजन दो। नहीं यार मैं डिसीजन दूँगी, वो ट्वाइस टाइम रुका है। अच्छा मतलब अगर रूल ब्रेक की बात है तो क्या उससे पहले रूल ब्रेक नहीं हुए होंगे Shilpa जी? क्या औरत हो यार आप, जिस थाली में खाती हो उसी में छेद करती हो। रहना आपको दिन भर karanveer के साथ है, लेकिन जब प्रियोरिटी की बात आती है तो आपको फर्स्ट प्रियोरिटी आपकी ईशा हो जाती है। अरे उस बंदे की हार्डवर्क को देख लेती, वो फोर्टी प्लस इंसान उस उतनी भारी भरकम औरत को लेके घंटों चला, चार पाँच छः घंटे जितने भी घंटे थे चला, आपको उसका हार्डवर्क नहीं नज़र आया? अगर उसको गिव अप ही करना होता, अगर उसको गिव अप करना ही होता तो वो पहले ही कर देता। वो चार घंटे पाँच घंटे ढोके क्यों चला? वो इसीलिए ना चला कि क्या पता ईडन जीत जाए, ईडन जीत जाएगी, क्या पता वो मुझे सेव कर ले, इसी भरोसे में तो चला होगा ना वो बंदा। लेकिन क्या गेम खेलती हो आप, क्योंकि आपकी फर्स्ट प्रायोरिटी ईशा है। पहले विवियन, अब ईशा, उसके बाद karanveer। वाह, लेकिन आप, आपसे ज़्यादा ना, आपसे ज़्यादा नाराज फैंस karanveer के ऊपर हैं, जो आप, वो आपको हर बार माफ़ कर देता है। karanveer के ऊपर ज़्यादा नाराज है। पता नहीं कैसा बंदा है यार वो, क्यों माफ़ कर देता है आपको, उससे आपको कोई प्रॉफिट नहीं है। आपको प्रॉफिट है, उसको प्रॉफिट नहीं है, आपसे उसको कोई प्रॉफिट नहीं है, वो बंदा फिर भी आपको माफ़ कर देता है, फिर भी अपने साथ बिठाता है, ह-, हंसता है, खेलता है, मस्ती करता है, और आप कितनी बार दिल तोड़ोगे यार। ओ भाई, मतलब एक इंसान को आप क्लेम कर रहे हो कि मैं उसके साथ हूँ, मैं उसके साथ हूँ, मैं उसके साथ हूँ, और धोखा देने की बारी आती है आप उसी इंसान को धोखा देते हो। ऐसा कैसे कर सकते हो? लेकिन Shilpa जी ने ये किया है, बहुत बढ़िया। मतलब अगर, अ, दोगलेपंती की हद कोई है तो वो Shilpa जी हैं यहाँ पे। इतना भी मत गिरो यार, है ना, इतना भी मत गिरो कि एक बंदा अपनी नज़रों में से गिर जाए कि ये औरत क्या है। और करण अब वाकई में अगर जाके Shilpa जी से बात करता है ना तो हमें फिर से एक बार बुरा लगेगा कि करण कर क्या रहा है। बाकी आप बताना आपको क्या है कहना।